Hello friends, welcome back to our channel. आज का डिस्कशन का टॉपिक है floating point data type and double data type के बारे में। ये इन दोनों को मैं एक साथ क्यों लिखा हूँ कि ये काफ़ी हद तक सिमिलर है, इसीलिए इनको एक वीडियो में ही बताया गया है। ओके, तो ये वीडियो, ये जो ऊपर जीरो एट लिखा है, ये वीडियो का सीरियलिंग नंबर करके मैंने रखा है, आपको जानने के लिए आसानी होगा। तो चलिए देखते हैं, पिछले तो डाटा टाइप में हम देखे थे कि इंटीजर डाटा टाइप क्या होता है, और अभी देखेंगे Floating Point Data Type क्या है, और ये इसका एग्जांपल देखेंगे, और Double Data Type क्या है उसका एग्जांपल देखेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्लोटिंग पॉइंट, फ्लोट मतलब क्या है पहले समझना चाहिए कि फ्लोट मतलब है डेसिमल। डेसिमल जो पॉइंट वाला नंबर होता है। रुको, मैं रफ करने के लिए इधर ही जगह छोड़ा हूँ, क्योंकि ये मैं नोटबुक पे लिख रहा हूँ, क्योंकि आपको बाद में ये वाला नोट प्रोवाइड करने के लिए आसानी होगा। और ये लेफ्ट साइड पे जो जगह है उधर मैं रफ वाला चीज़ करूँगा। ओके, फ्लोटिंग पॉइंट मतलब, फ्लोट मतलब जो फ्रैक्शनल वैल्यू होता है, 2.3 हो गया, 3.1, ये जो फ्रैक्शनल मतलब जो पॉइंट होता है ना, फ्रैक्शनल वैल्यू, उसको बोलते हैं फ्लोटिंग पॉइंट नंबर। ओके, तो इधर देखते हैं, floating point data type allows a variable to store decimal values और फ्रैक्शनल वैल्यूज। डेसिमल और फ्रैक्शनल वैल्यू को स्टोर करने के लिए फ्लोटिंग पॉइंट डेटा टाइप को यूज किया जाता है। जैसे float a equal to zero point three और सेमीकोलन, ये हो गया, एक वेरिएबल हो गया, ये उसका डेटा टाइप फ्लोट हो गया, और ये डेटा टाइप वेरिएबल पे जो वैल्यू होगा 0.3, ये उसका वैल्यू हो गया। ओके, इसीलिए हम फ्लोटिंग पॉइंट डेटा टाइप को असाइन करते हैं वेरिएबल को फ्लोट वाला मतलब भारे ये पॉइंट वाला और फ्रैक्शनल वाला वैल्यू को स्टोर करने के लिए फ्लोट असाइन किया जाता है। ओके, अब देखते हैं इधर, float keyword is used refer to floating point data type. Keyword हमेशा स्मॉल लेटर पे लिखा जाता है। ओके, फ्लोट कीवर्ड यूज किया जाता है फ्लोटिंग पॉइंट डेटा टाइप को स्टोर करके रखने के लिए। The storage size of float data type is 4 byte. Integer का जैसा था 2 बाइट, 4 बाइट, 8 बाइट, ऐसा ही फ्लोटिंग पॉइंट का डाटा टाइप का स्टोरेज साइज क्या होता है, 4 बाइट होता है। This data type allows us to use up to 6 digit after decimal point. ये समझने वाली बात है, रुको समझाते हैं। 6 डिजिट स्टोर करके रखने, डेसिमल पॉइंट को स्टोर करता है, मतलब फ्लोट अगर आप लिखोगे float a equal to zero point three one two two one one two three four five six, six नहीं ये 9 लिखते हैं। तो फ्लोट हमको फैसिलिटी मतलब फैकल्टी देता है कि पॉइंट के बाद 6 digit 1 2 3 4 5 6, 6 digit को स्टोर करने के लिए फ्लोटिंग पॉइंट नंबर हमको मतलब फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। ओके, तो इसीलिए लिखा गया this data type allows us to use up to 6 digit after decimal point, up to 6 digit. Okay, एग्जाम्पल के देखते हैं eight point five six seven eight six five is be store in a variable using float data type. और फ्लोट को कैसे लिखा जाता है, स्मॉल लेटर पे F L O A T float, और वेरिएबल नेम उसके बाद लिखा जाता है और इक्वल टू देके वैल्यू का जो असाइन किया जाता है और सेमीकोलन दिया जाता है। ऐसे ही प्रोग्रामिंग में ऐसे ही लिखेंगे हम। आगे देखेंगे जब प्रोग्रामिंग करेंगे तभी कोडिंग करेंगे तभी दिखेंगे कि कैसे हम प्रोग्रामिंग में इसको यूज करते हैं। ओके, अभी सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन के लिए देखते हैं। मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ ये सभी को मतलब सभी चीज़ को देख के बना रहा हूँ कि एग्जाम में कैसे लिखना है, लॉन्ग क्वेश्चन क्या है, शॉर्ट क्वेश्चन क्या आएगा और प्रोग्राम प्रैक्टिकली कैसे होगा। सभी को एक चीज़ देखूंगा, आपको पूरे के पूरे प्ले, प्ले लिस्ट में सभी चीज़ मिल जाएंगे एक ही जगह पे। ओके, मैं जब वीडियो बना रहा हूँ तो मेरे को खुद भी नहीं पता कि कितने वीडियो बनेंगे और प्ले लिस्ट कितना बड़ा होगा, पर जो भी बनेगा वीडियो को मैं सारे के सारे चीज़ एक एक करके आपको समझाता जाऊंगा। अगर कुछ भी आपको समझने के लिए मतलब डाउट हो तो नीचे कमेंट में बताना, नहीं तो इंस्टाग्राम पे कंटेक्ट करना। मैं सारी चीज़ें फिर एक बार वीडियो बना के आपको और एक बार समझा दूंगा। ओके, तो अभी देखते हैं डबल के बारे में। डबल डेटा टाइप पहले ही बताया था, डबल एक फ्लोटिंग डेटा टाइप के जैसा ही होता है। Double data type is also same as floating point data type. Float जैसा भी होता है डबल उसका उसी टाइप का होता है। सिर्फ डिफरेंस क्या है कि डबल में ज़्यादा वैल्यू स्टोर करके रखेगा। फ्लोटिंग पॉइंट में जैसे हमको स्टोर करने के लिए मतलब सिक्स बाइट पॉइंट के बाद सिक्स बाइट जाता है, डबल में ज़्यादा जाएगा। Okay, double keyword is use to refer double data type, small में D O U B L E double. ये चीज़। The storage size of double data type is eight byte. Floating point में क्या था, फोर बाइट था, और डबल में स्टोरेज साइज क्या है, एट बाइट होता है। ओके, ये चीज़ डबल में मतलब एक्सटेंड किया गया है। जैसे फ्लोटिंग पॉइंट में हमको सिक्स डिजिट तक रखने के लिए सुविधा था, मतलब this data type allows up to use up to ten digit after decimal point. Decimal point के बाद हमको फ्लोटिंग में क्या था, सिक्स डिजिट तक हम स्टोर करके रख सकते थे नंबर को, पर डबल में क्या है, टेन डिजिट। डेसिमल के एट पॉइंट सेवन सिक्स जो डेसिमल के बाद टेन डिजिट तक हम स्टोर करके रखेंगे। One two three four five six seven eight nine ten, okay ten digit हो गया। एग्जाम्पल डबल का कैसा है, डबल लिखेंगे और वेरिएबल का नाम लिखेंगे और इक्वल टू देके वैल्यू का असाइन करके सेमीकोलन बाद में लिखेंगे। सेमीकोलन मत बोलना, सेमीकोलन हमेशा इंपॉर्टेंट होता है, ये चीज़ याद रखना प्रोग्रामिंग में। ओके, तो आज हम देखें क्या फ्लोटिंग पॉइंट डेटा टाइप और डबल डेटा टाइप, और आगे देखेंगे वॉइड जो डेटा टाइप होता है उसके बारे में भी देखेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना और नीचे कमेंट करके बताना कि कैसा चल रहा है ये वाला प्लेलिस्ट कैसा चल रहा है। ओके, और सारे के सारे पीडीएफ मटेरियल आपको मिल जाएंगे, इंस्टाग्राम पे कंटेक्ट कर लेना। Thank you.